Hey guys, welcome back to cricket with Sachin Bora. Guys, visualisation के बारे में अगर आप जान गए और समझ गए और आपने कुछ दिन कर लिया तो आपका गेम बीस से तीस परसेंट और ज़्यादा डेवलप होगा। इसका सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल है वो Virat Kohli है, जिन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि विजुअल Visualisation कितना इम्पोर्टेंट है। क्योंकि देखो, मैंने कुछ समय लगभग एक साल पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन मैंने दूसरे वर्ड यूज किए थे जो बहुत सारे बच्चों के समझ में नहीं आया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दो स्टेज में होता है। एक एक इनिशियल स्टेज है जब आप क्रिकेट लर्न कर रहे हैं, हर शॉट को सीख रहे हैं। एक अगले स्टेज में है जब आप सीख जाते हैं, टीम में सेलेक्ट हो जाते हैं, जब गेम खेलने लगते हैं, क्रिकेट खेलने लग जाते हैं, उस टाइम अलग दोनों जगह वो चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। पहला स्टेज बताऊंगा और वो करना कैसे है वो सारा चीज़ आपको आगे चल के बताऊंगा। तो पहला स्टेज Visualisation है क्या, पहले ये जान लो। एक इमेजिनेशन है, एक सोच है। मैंने सोच के बारे में बताया था कि क्रिकेट सिर्फ खेलने से नहीं होता, सोचने से भी होता है। मेरा वीडियो है, आप चैनल में देख सकते हैं, मैंने बनाया था कि क्रिकेट सिर्फ खेलने से नहीं बल्कि सोचने से भी बहुत ज़्यादा डेवलप होता है। वो करना कैसे है, देखो, आपके कोचेस या आप यूट्यूब से सीखते हैं या आप कहीं क्रिकेट के क्लब में जाते हैं, एकेडमी जाते हैं, वहाँ पे जो भी आपके कोचेस सिखाते हैं वो सिखा रहे हैं, आपसे हो नहीं रहा है वो चीज़। माना कोई भी ड्राइव या डिफेंस कुछ भी सिखा रहे हो, बोल रहे तूने एल्बो अप करना है, हेड पोजीशन बिल्कुल सीधा रखना है, पैर ऐसे निकालना, जो भी चीज़ वो बता रहे हैं, बट आप जब बॉल के साथ खेलने लगते हैं तो आपका हेड कहीं जा रहा है, हाथ कहीं जा रहा है, वो नहीं हो रहा, आपसे कोशिश कर रहे नहीं हो रहा है। तो उसको विजुअलाइज करना, इमेजिनेशन करना है, मतलब सोचना है, इमेजिन करना है उसको। कब सोचना है? अब मॉर्निंग के टाइम पे किसी भी बच्चे के पास टाइम नहीं रहता है, बड़े लड़कों के पास भी टाइम नहीं रहता, कुछ और काम में व्यस्त रहते हैं, इतना ध्यान मगन कोई नहीं करता। लेकिन जब आप खाना खाने के बाद सोचते हैं ना, बेड में सोते समय आप जब नींद निकाल ले, उस टाइम पे बहुत गहराई में जाना है कि आपने क्या वो सिखा रहा है, एक्चुअली बोल क्या रहा है और मैं कर क्या रहा हूँ। अपने ऊपर इमेजिनेशन करना है। एक तो अपने वीडियोस बनाने हैं पक्का, जब भी आप कोई भी शॉर्ट सीख रहे हैं उसके ऊपर वीडियो बनाएं, वीडियो को एनालाइज करें, उसने क्या बताया या हमने यूट्यूब के अंदर क्या क्या बता रखा है, क्या क्या ठीक होना चाहिए। फिर आप क्या वो कर पा रहे अगर नहीं कर पा रहे तो क्यों नहीं कर पा रहे, उसको सोचना है, मनन करना अपने दिमाग में, उसको बोलते हैं विजुअलाइजेशन इनिशियल स्टेज में जब आप सीख रहे हैं। और ये हर शॉट के ऊपर करना है, करते जाना है, अपने दिमाग में प्लान बनाना है कि मैं ये करूँगा। और जैसे आपने कई प्लेयर्स को देखा होगा, जब आप नॉर्मली गेम में जाते हैं या फील्ड में जाते हैं, देखा होगा Virat Kohli को बैट भी नहीं है हाथ में, उसको कुछ भी नहीं है, बॉल आ रही, इस टाइप की मतलब एक्टिंग करते हैं। वो क्या करते हैं, वो अपने दिमाग में एक विजुअलाइज करते हैं कि बॉल आ रही मेरे पास, फुल लेंथ की बॉल आ रही और मैं हल्के से शोल्डर को डिप कर रहा हूँ, गर्दन को आगे ले जा रहा हूँ और मैं इस तरह से जा रहा हूँ, ये खेल रहा हूँ, एल्बो अप कर रहा हूँ। ये विजुअलाइज अपने दिमाग में इमेजिनेशन करते हैं वो, ठीक है। ऐसे वो देखते हैं शॉर्ट बॉल आ रही और शॉर्ट बॉल इधर आ रही और मैं उसको पंच मार रहा हूँ, और वही बॉल थोड़ा सा बाहर को जा रही, मैं उसको कट मार रहा हूँ, वही बॉल शॉर्ट आ रही, मैं उसको पुल मार रहा हूँ। ये है इमेजिनेशन, Visualisation जिसको बोलते हैं। तो ये इनिशियल स्टेज का हो गया जब आप सीख रहे हैं, हर शॉट के ऊपर आप वर्क भी कर रहे हैं ग्राउंड में, बट घर आके सोच भी रहे हैं। हम लोग कई बार क्या होता है, दिमाग से बहुत ज़्यादा प्लान, आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें प्लान्स बन रही हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप कोई चीज़ सोचोगे ही नहीं तो करोगे कैसे? कहीं आपने जाना है, मार्केट जाना है, मैंने ये करूँगा, मैं ये ये खरीद के लाऊंगा, एक घर में आप सोचते हैं ना, या घर में सीधे चले जाते हैं कि मैंने एक सामान लाना है, और भी चीज़ सोचते हैं कि मैंने ये करूँगा, फिर शॉर्टकट तरीका ढूंढते हैं कैसे कि जैसे आपने कहीं जाना है तो आपको शॉर्टकट कैसे पड़ेगा कि मैं पहले इसके घर में जाऊंगा, फिर इसके जाऊंगा, फिर मैं वहाँ जाऊंगा, फिर मैं ऐसे घूम करके ठीक यहाँ आऊँगा। ऐसा नहीं पहले उल्टा जाओगे फिर दूसरा उल्टा जाओगे, आपको लॉन्ग पड़ेगा। ये एक इमेजिनेशन है, आपने सोच सोचोगे ना कहाँ से मेरे को शॉर्टकट पड़ेगा, सेम चीज़ है, कहाँ से मेरे को ईजी होगा, क्या होगा, ये चीज़ आपने सोचना है। अब एडवांस लेवल में जो बड़े लेवल के प्लेयर करते हैं वो करते हैं बॉलर के हिसाब से प्लान बनाते हैं अपने दिमाग में। जैसे कोई बॉलर है, जैसे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमारा मैच हो रहा माना, भाई ठीक है, हरीश रऊफ ऐसे बॉल डालता है, या जो भी वहाँ के पॉपुलर बॉलर हैं, शाहीन शाह अफरीदी है, वो भाई बार बार क्या बोलते हैं रोहित शर्मा के पैर में बॉल डाल रहा था, दो बार आउट किया, आपने देखा होगा, बिल्कुल फुल लेंथ में बॉल डाला, बिल्कुल पैरों में डाला, हल्की सी स्विंग ही, एक बार अंदर निकली, एक में पैड में लगा और वो आउट हो गया था। और कुछ समय बाद एक जब और टूर्नामेंट आया था वर्ल्ड कप, इससे पहले वाला, शाहीन शाह अफरीदी ने एग्जैक्ट वहीं पे बॉल डाली और रोहित शर्मा ने उसको फ्लिक करके छक्का मार दिया। आपने देखा था वो मैच, सबने देखा होगा। तो उनके माइंड में विजुअलाइज चल रहा होगा कि भाई फिर से वो मेरे को बॉल डालेगा, फिर के उसके ऊपर प्लान किया होगा, वर्क किया होगा, अपने बॉलरों को बोला होगा भाई मेरे बार बार पैर में बॉल डाल, स्विंग बॉल डाल, और उड़ाया होगा उसको, प्रैक्टिस करा होगा खूब सारा, मार के दिखाया। एक दो शॉट जब लग गई उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी ने बॉलिंग चेंज कर दी। तो विजुअलाइज करना भाई कि वो बॉलर उस हिसाब से बॉल डालता तो मैं उसको कैसे प्लान करूँगा, कैसे मारूंगा, ये एक प्लानिंग है जिसको बोलते हैं Visualisation. इसको हर बॉलर की कमी या उसका जो खूबी है उसकी कमी है, दोनों चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अटैकिंग कोई बॉलर क्या होता है उसको दो तीन शॉट स्टार्ट में मार दो तो वो उस प्रेशर में आ जाता है, उसके बाद नहीं कर पाता। कोई ऐसा होता है दो तीन शॉट मारने के बाद ही बाद में रिकवरी कर लेता है, अच्छे से बॉलिंग डालने लग जाता है। कौन बॉलर स्विंग ज़्यादा करता है, कौन बॉल किस बॉलर की स्पीड ज़्यादा है, उसको कैसे खेलना है, कौन बॉल ज़्यादा क्या बोलते हैं स्लोअर मारता है। बहुत सारे जैसे डीजे ब्रावो थे वेस्ट वेस्ट इंडीज़ के, तो वो उनका फास्ट नहीं था लेकिन इतना ज़्यादा वेरिएशन करते थे, तो बैट्समैन उसके हिसाब से प्लान करता है। ये एडवांस लेवल का विजुअलाइजेशन है। इनिशियल लेवल का मैंने बता दिया, जब आप सीख रहे हैं सिर्फ शॉट्स के ऊपर ध्यान देना आपने कि क्या क्या शॉट है। एडवांस में जाने के बाद ये छोटी छोटी चीज़ें प्लानिंग अपने दिमाग में। अब छोटे लेवल में ये आप चीज़ नहीं करोगे, मेरे को पता है, क्योंकि इसका इम्पोर्टेंस आप अभी नहीं समझोगे। इसका इम्पोर्टेंस आपको एडवांस लेवल में, बहुत बड़े लेवल में जब आप प्लेयर बन जाते हैं। लेकिन अगर अभी से स्टार्ट करेंगे ना, जब आप सीख रहे हैं छोटी छोटी चीज़ों को वर्क करना, उसके बारे में घर आके सोचना, भाई कोच ने मेरे को ये बोला है मैं इसके ऊपर वर्क करूँगा, कल मैं जाके ऐसे करूँगा, भाई मेरा पैर नहीं निकल रहा। कोच आपको पक्का बोलेगा, जब आपका फुल लेंथ बॉल आता है ना, आप दूर से ही खेल जाते हो, पैर नहीं निकालते हो, तो पक्का बोलेगा भाई पैर नहीं निकल रहा तेरा। आप दो तीन चार बार पैर नहीं निकल रहा है, घर जाके सोचना है, रात में बिस्तर में सोचना, भाई ठीक है ये बॉल आया, ये मैंने पैर निकाला, ये मैंने मारा। तो फिर दूसरे दिन स्लो से स्टार्ट करना। कभी भी फास्ट बॉल में आपका पैर नहीं निकल रहा है तो पहले स्लो बॉल से स्टार्ट करना, स्लो बॉल में पैर निकलेगा, फिर बॉलिंग की स्पीड बढ़ा के बढ़ा के बढ़ा के तब जाके फिर उस स्पीड में पहुंचना। तो ये विजुअलाइजेशन है, इमेजिनेशन जिसको बोलते हैं हमारी भाषा में, सोचना बोलते हैं, मनन करना बोलते हैं। चुपके से शांत दिमाग से, जब कोई ना हो, कोई तभी नहीं होता जब आप रात को सो रहे होते हैं, फिर उसके बाद धीरे धीरे आपको सोते सोते नींद भी आ जाएगी आपको, लेकिन दिमाग में बैठेगा, हो सकता है उसके सपने भी आए आपके दिमाग में कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है करके। तो विजुअलाइज करना बहुत ज़रूरी है। ये Virat Kohli के मुंह से सुना होगा आप, हमें उसका वीडियो यहाँ पे अपलोड कर लेता लेकिन कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है। आप सर्च करोगे Virat Kohli visualisation करके, वो आपको मिल जाएगा। हालांकि उन्होंने इंग्लिश में बोला है, कुछ लोग समझेंगे कुछ लोग नहीं समझेंगे, लेकिन है वही। तो ये आप करना ज़रूर और इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। गाइस ऐसे वीडियो के लिए चैनल को फॉलो करिए। Thank you, धन्यवाद।